तो आपको वन लाख के अराउंड यहाँ पे आपको सैलरी मिल जाएगी। आपको बता दूं कि 18 टू 42 आपकी एज होनी चाहिए, जो कि काफी अच्छा यहाँ पे एज लिमिट रखा गया है। तो फर्स्ट दिसंबर 2023 से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट जो है वो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर रहने वाली है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है रईस और वेलकम करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिस जॉब अपडेट के बारे में वो अनाउंस की है एचपीएससी ने, Haryana Public Service Commission की तरफ से जॉब अपडेट अनाउंस हुई। ओके, तो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो पहले हम देखेंगे कि किस पोस्ट के लिए यहाँ पे कितनी वैकेंसीज अवेलेबल हैं लास्ट, फिर उसके बाद बात करेंगे eligibility criteria के बारे में, यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, एज लिमिट्स हो गई। फिर बाद में देखेंगे सिलेक्शन यहाँ पे प्रोसीजर जो है वो क्या रहने वाला है, कैसे अप्लाई करना है, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करेंगे और लास्ट में कुछ यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशंस रखी गई है वो देखेंगे। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे इस वीडियो में हमारे साथ, ताकि आपको यहाँ पे सब चीजें क्लियर हो जाए। ओके, तो यहाँ पे मैं भी ट्राई करूंगा कि आपको यहाँ पे सब चीजें आपको क्लियर करा दूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि Haryana Public Service Commission की तरफ से यहाँ पे job updates अनाउंस, अनाउंस हुई है, तो ये उसका रिक्रूटमेंट लेटर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। Okay, Haryana Public Service Commission की तरफ से उसका एड्रेस यहाँ पे दे रखा है। एडवर्टाइजमेंट नंबर 59/2023, और डेट ऑफ पब्लिकेशन यहाँ पे फर्स्ट दिसंबर 2023 दे रखी है। ओके, द कमीशन इनवाइट्स, तो यहाँ पे कमीशन जो है वो इनवाइट कर रहा है online application form from eligible candidates for the post of assistant engineer. तो यहाँ पे ये पोस्ट रहेगी जिसके तीन डिसिपल्स हैं यहाँ पे, सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल। अब किसमें, तो in irrigation and water resources department Haryana. तो यहाँ पे ये तीन पोस्ट है। वैसे तो, अ, मेन एक पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर, फिर उसमें तीन डिसिप्लिन्स रहेंगे, सिविल, मैकेनिकल और electricals in irrigation and water resources department Haryana के लिए। तो यहाँ पे कास्ट वाइज इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। तीनों यहाँ पे पोस्ट विद डिसिप्लिन आपको यहाँ पे मेंशन किया है। फर्स्ट है assistant engineer in civil, second assistant engineer in mechanical, third है असिस्टेंट इंजीनियर इन इलेक्ट्रिकल। तो यहाँ पे कास्ट वाइज फर्स्ट है आपका general, unreserved, SC, BCA, BCB, EWS और ये टोटल दे रखा है। फिर उसके अलावा यहाँ पे जनरल ईएसएम और पीडब्ल्यूबीडी के लिए यहाँ पे कास्ट वाइज इसको ब्रेकआउट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। ओके, तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे 130 नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी अवेलेबल है। ओके, तो यहाँ पे आप अगर इसके लिए तैयारी कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो, वैसे तो आपको आगे बताऊंगा सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, तो आप इसके लिए या किसी और एग्जाम के लिए अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे एक्सक्लूसिव प्रिपरेशन पैक में एनरोल कर सकते हो, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, जिसमें एप्टीट्यूड रीजनिंग के लेक्चर्स भी आपको इंक्लूड है, हमारा best selling material all in one भी इसमें इंक्लूड है, और तो और 300 प्लस मॉक टेस्ट भी आपको इसमें मिल जाएंगे। इसकी लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार चेकआउट जरूर कर लेना।
आगे बात करेंगे सैलरी के बारे में कि पे लेवल इसका कितना है। तो यहाँ पे ग्रॉस अमाउंट आपको मिल जाएगा, तो आपको वन लाख के अराउंड यहाँ पे आपको सैलरी मिल जाएगी, जिसका आपको यहाँ पे ब्रेकआउट भी दे रखा है। ओके, तो यहाँ पे बहुत अच्छा पैकेज है। मैं तो आपको यहाँ पे सजेस्ट करूंगा, एडवाइस दूंगा कि यहाँ पे आप अप्लाई कर देना। बात करेंगे कि कैसे अप्लाई करना है। अभी मैंने बोला कि कैसे अप्लाई कर देना, तो कैसे अप्लाई करना है। तो candidates are required to apply online. यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इसकी वेबसाइट आपको यहाँ पे दे रखी है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। Candidates have to compulsorily register online. Okay, तो पहले आपको क्या करना है, ऑनलाइन रजिस्टर करना है खुद को इसके वेबसाइट पे। तो जिसके यहाँ पे ये एक वेबसाइट है और एक दूसरी ये एक वेबसाइट। ओके, तो इन दोनों वेबसाइट में से जाके आप रजिस्टर कर सकते हो अपने आप। तो पहले आपको रजिस्टर कर लिया, फिर रजिस्ट्रेशन के बाद आपको आपकी लॉगिन आईडी क्रिएट कर दी जाएगी। आप जैसे रजिस्टर करते हो तो आपकी लॉगिन आईडी यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। तो कैंडिडेट्स को चाहिए कि उसकी कंप्लीट, वो अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट करे थ्रू लॉगिन आईडी। तो वो जो लॉगिन आईडी होगी उस पर आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा। लॉगिन करके आपका जो प्रोसेस है, आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो प्रोसेस है वो आपको यहाँ पे कंप्लीट करना है। पीपीपी यानी परिवार पहचान पत्र, आधार एंड वर्चुअल आईडी यहाँ पे जरूरत पड़ेगी आधार ऑथेंटिफिकेशन के लिए, ऑथेंटिफिकेशन के लिए during biometric attendance. Okay, next है after completion of registration the candidate can apply against the respective advertisement as per their qualification. तो जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो कैंडिडेट्स को यहाँ पे जिस फील्ड के लिए, जिस डिसिप्लिन के लिए यहाँ पे अप्लाई करना है वो अप्लाई कर सकते हैं। Duly filled application form can be submitted only after payment of requisite fee. तो यहाँ पे आपको पहले अगर आप एलिजिबल हो पेमेंट फीस पे करने के लिए, ओके, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो इनएलिजिबल होंगे यहाँ पे, तो वो उसकी भी मैं आपको यहाँ पे लिस्ट बता दूंगा कि कौन इनएलिजिबल है। तो जो एलिजिबल होंगे यहाँ पे फीस पे करने के लिए, तो उनको क्या करना पड़ेगा, पहले फीस पे करनी पड़ेगी, तब जाके वो अपना ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आगे जाके सबमिट होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट जो है वो आपको अपनी फीस पे करनी है, उसी के बाद आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सक्सेसफुली सबमिट होगा। After making payment, the candidates have to take a printout of their application form and upload the same after duly checking and signing it. जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा स्क्रीन पे उसे आपको प्रिंट आउट करना है, फिर उसको क्या करना है, अपलोड करना है after duly checking and signing it. पहले चेक करना है, फिर उस पर साइन करना है, फिर उसको अपलोड करना है इसके अपने पोर्टल में। Application process will be completed only after uploading of duly signed downloaded application form by the candidate. आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन यहाँ पे कंप्लीट कब होगा, जब आप उसे सक्सेसफुली अपलोड कर देते हो उसकी वेबसाइट पे। ओके, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पे बहुत ही क्लियरली मेंशन कर दिया है कि आपको कैसे क्या चीज करनी है अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पे बी बीटेक होना चाहिए जिस भी जिस ब्रांच पे आप अप्लाई करना चाहते हो, अगर मैकेनिकल तो मैकेनिकल में, अगर सिविल तो सिविल में, अगर आपका इलेक्ट्रिकल्स में तो इलेक्ट्रिकल्स में आपका बी बीटेक डिग्री होनी चाहिए। सेकंड चीज यहाँ पे आपको दे रखी है, हिंदी और संस्कृत आपके सब्जेक्ट होने चाहिए मैट्रिक या फिर हायर एजुकेशन लेवल तक। ओके, तो हिंदी या फिर संस्कृत मस्ट यहाँ पे दे रखी है। एज लिमिट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 18 टू 42 आपकी एज होनी चाहिए, जो कि काफी अच्छा यहाँ पे एज लिमिट रखा गया है। नेक्स्ट बात करेंगे कि proof of age, evidence of age, यानी प्रूफ के तौर पे आपको अपनी एज के प्रूफ के तौर पे आपको क्या देना है, तो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट या फिर इक्विवेलेंट एकेडमिक सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको देना है as a proof of age. Application fees तो यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है कि फर्स्ट है for male candidates of general category including dependent son of ex serviceman of Haryana, यानी जो मेल कैंडिडेट होंगे जनरल कैटेगरी के और इंक्लूडिंग उसी में dependent son of ex serviceman of Haryana, okay, तो उनके लिए यहाँ पे थाउजेंड रुपीज फीस है। और एक चीज है यहाँ पे for male candidates of general and all reserved categories of other states, okay, तो मेल कैंडिडेट्स जनरल के या फिर जो रिजर्व कैटेगरीज है जो अदर स्टेट्स के लिए है उनके लिए भी यहाँ पे थाउजेंड रुपीज फीस रखी गई है, मेल कैंडिडेट्स की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट बात करेंगे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो कि जनरल कैटेगरी के होंगे including female dependent of ESM यानी ex serviceman of Haryana only, तो उनके लिए 250। और जो for female candidates of general, जो जनरल कैटेगरी वाली होंगी और फीमेल्स और ऑल रिजर्व कैटेगरीज या फिर उसके अलावा जो रिजर्व कैटेगरीज हैं और वो बिलोंग करते हैं अगर अदर स्टेट्स में, तो उनके लिए भी यहाँ पे 250 फीस रखी गई है। For male and female candidates of SC, BCA, BCB, ESM category of Haryana के लिए यहाँ पे 250 है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस EWS के लिए भी यहाँ पे 250 फीस रखी गई है। For all persons with disabilities category candidates with at least 40% disability of Haryana only, तो हरियाणा के जो कैंडिडेट्स होंगे जो कि पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी में आते होंगे तो उनके लिए यहाँ पे कंडीशन है कि मिनिमम यानी एटलीस्ट 40% डिसेबिलिटी होनी चाहिए, तभी वो यहाँ पे एग्जेम्प्टेड है इस फीस को पे करने के लिए, जो एप्लीकेशन फीस है उसको। तो एक बार फीस आपने भर दी तो वो फिर पे कर दी तो फिर रिफंड नहीं होगी। ओके, इसका नोट यहाँ पे आपको दे रखा है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो in the event of number of applications being large, अगर यहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स यानी बहुत सारे एप्लीकेंट्स यहाँ पर अगर अप्लाई कर देते हैं तो इन पॉइंट्स के बेसिस पे उनका शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, फिर उसी के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन रहेगा। तो कौन से कौन से पॉइंट्स है on the basis of percentage of marks of the candidates in the minimum educational qualification. तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होगा, ओके, एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उसके परसेंटेज के बेसिस पे। सेकंड पॉइंट है, सेकंड पॉइंट है percentage of marks of the different educational qualification, qualification यानी डिफरेंट एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं उनके बेसिस, उनके जो मार्क्स या परसेंटेज है उनके बेसिस पे।
थर्ड है आपका डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस और एनी वन और all of the desirable qualifications. Okay, तो अगर एक या एक से ज़्यादा डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस हैं तो उनके बेसिस पे भी यहाँ पे जो सिलेक्शन है वो हो सकता है। On the basis of higher educational qualification, on the basis of higher experience in the relevant field, on, uh, by counting experience before और after the acquisition of essential qualification, by holding a recruitment test. Okay, तो हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशंस के लिए के बेसिस पे हो सकता है, हायर एक्सपीरियंस के बेसिस पे हो सकता है, by counting experience before and after the acquisition of essential qualification, तो इसके बेसिस पे हो सकता है। यानी आपका जो क्वालिफिकेशंस हो गया, एसेंशियल क्वालिफिकेशन हो गए, उसके बाद के जितने भी आपका जो एक्सपीरियंस होगा उसके या उसके दौरान तो वो काउंट किया जाएगा, उसके बेसिस पे भी यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। या फिर एक लास्ट में दे रखा है कि by holding a recruitment test, अगर यहाँ पे तादाद बढ़ जाती है एप्लीकेंट, एप्लीकेंट्स की तो यहाँ पे recruitment टेस्ट भी कंडक्ट कर, कर सकते हैं। The candidate should therefore mention all his her qualification and experience in the relevant field. तो आपको जो भी, अ, जो रिलेवेंट फील्ड होगी उसमें आपको क्लियरली मेंशन करने होंगे, जो भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं, जो भी आपके एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन करने पड़ेंगे। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे आपके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। Opening date for submission of online application, तो फर्स्ट दिसंबर 2023 से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट जो है वो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर रहने वाली है। फीस डिपॉजिट की जो लास्ट डेट है वो भी यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर 2023 रहने वाली है। For more information log on to this. अगर आपको इसके रिगार्डिंग और ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो आप इसमें लॉग इन कर सकते हो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। Last date for receipt of application and issue of admit cards, तो यहाँ पे क्या लास्ट डेट रहने वाली है एप्लीकेशन की रिसीट की और जो आपको एडमिट कार्ड दिया जाएगा उसकी। तो ये सब चीज़ आपको, जैसे कि एडमिट कार्ड आपको कहाँ से मिलेगा, कब मिलेगा, recruitment टेस्ट कहाँ होगा, कब होगा, कैसे होगा, कौन सी डेट पे होगा, जो भी रिटन टेस्ट है, ये सब चीज़ आपको इसकी जो आपने रजिस्टर किया होगा इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, आपका जो लॉग जो पोर्टल होगा, इनका जो पोर्टल है वेबसाइट पोर्टल, तो उसमें जाके आपको वो मिल जाएगा कि इनके इस जॉब के रिगार्डिंग जो भी ऑल डिटेल्स है, जैसे कि ई एडमिट कार्ड भी आपको वहीं से जनरेट कर दिया जाएगा। फिर आपकी रिटर्न और रिक्रूट, recruitment की जो टेस्ट की डेट होंगी, ओके, वो भी वहाँ पे मेंशन कर दी जाएगी। E admit card will be made available on the website. तो ये वेबसाइट है, इस पे आपको ई एडमिट कार्ड जनरेट यहाँ पे होगा, आपको उसको डाउनलोड करना है। Okay, no admit card will be sent by post. आपको उसको कहीं पे भी भेजने की जरूरत नहीं है, खाली उसकी हार्ड कॉपी निकाल के आपको अपने पास रखनी है। मैंने आपको बोला था कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस भी इसमें कुछ रखी हुई है नेशनैलिटी के आधार पे। ओके, तो फर्स्ट चीज इसमें दे रखी है अ सिटीजन ऑफ इंडिया, तो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। सेकंड है a subject of Nepal, a subject of Bhutan, a Tibetan refugee who came over to India before. अगर कोई तिब्बतन रेफ्यूजी है तो वो जो है वो इंडिया में फर्स्ट जनवरी 1962 से पहले सेटल हुए होने चाहिए। ओके, लास्ट इसका पॉइंट है a person of Indian origin who has migrated from, तो इन इन कंट्रीज से जो माइग्रेटेड हुए हैं इंडिया में तो वो भी यहाँ पे परमानेंट सेटल डाउन होने चाहिए, तो ही वो एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए। तो ये था इस जॉब अपडेट के बारे में। ओके, इसके रिगार्डिंग और भी अगर आपको डिटेल्स चाहिए तो इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो यहाँ पे आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, और यहाँ पे कुछ क्वायरी हो तो कमेंट भी कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। आपको लगता है कि आपका कोई फ्रेंड यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल है, वो इसके लिए परफेक्ट है, उनको उनके साथ शेयर भी कर देना। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।